नमस्कार प्रिय कुंभ राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में। और आज मैं बताऊंगा कि प्रिय कुंभ राशि वाले, आखिर अचानक एक साथ सारे लोग आपके पीछे क्यों पड़ गए हैं और 20 फरवरी 2024 से लेकर के 2025 मार्च तक क्या होने वाला है। मतलब जीवन में कुछ तो बड़ा होने वाला है। जी हाँ प्रिय कुंभ राशि वाले, ये वीडियो पूर्ण रूपेण आपके ऊपर समर्पित है। बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है और बहुत ही कारगर वीडियो है। साक्ष्य के आधार पे है और सत्य के आधार पे भी है। इसलिए मैं बोलूंगा इस वीडियो को बहुत ही ध्यानपूर्वक देखें और एक बार आप इस चीज पे जरूर विश्लेषण करें कि मैं क्या बतलाने जा रहा हूं और किस कारण से बतलाने जा रहा हूं और क्या वाकई में आपके जीवन में कुछ होने वाला है। क्योंकि ऐसी स्थिति आ गई है आपके जीवन में कि अचानक से सभी लोग आपके पीछे पड़ गए हैं। जी हाँ प्रिय कुंभ राशि वाले, ये जो वीडियो है चंद्र राशि पर आधारित है। आपको अपना चंद्र राशि पता है, बहुत अच्छी बात है। नहीं पता है कोई बात नहीं, आप नाम से या लग्न के अनुसार इस जानकारी को देख सकते हैं। प्रिय कुंभ राशि वाले, सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि वर्तमान समय में शनि आपके लग्न या राशि के ही स्थान में बैठे हुए हैं। मतलब शनि आपके स्वयं की राशि कुंभ में बैठे हुए हैं। ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जब भी शनि केंद्र में हो, अपनी राशि का हो, तो सस नामक राजयोग और पद्म सिंहासन योग की उत्पत्ति करता है। लेकिन ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जो ग्रह जहां बैठे वो तो महत्वपूर्ण है ही, लेकिन यह भी देखो कि उसके आगे का भाव क्या है। प्रिय कुंभ राशि वाले, शनि आपके कुंभ राशि में है और जस्ट इसके आगे जो है मीन राशि में राहु बैठा हुआ है और जस्ट शनि से तृतीय भाव पे बृहस्पति बैठे हुए हैं और शनि से अष्टम भाव में केतु बैठा हुआ है। आपको बताना चाहता हूं कि शनि से अगले भाव में राहु है, तो जो ग्रह जिस भाव में बैठता है उसके आगे के भाव को धन भाव बोलते हैं। और आपके साथ आश्चर्यजनक बात यह है कि शनि से आगे राहु जो जहां बैठा हुआ है वो एक्चुअल में भी धन भाव में बैठा हुआ है। तो यह समझने वाली बात है कि राहु धन भाव में बैठने के बाद बहुत ही पावरफुल है। और जस्ट उसके आगे मई तक शनि तीसरे घर में बैठा हुआ है, जो पराक्रम और कॉन्फिडेंस का घर होता है। और इत्तेफाक देखो कुंभ राशि वाले कि शनि जो है कुंभ राशि में जो बैठा हुआ है, मेष राशि में जो तीसरे घर में बैठा हुआ है ना, वो एक्चुअल पराक्रम भाव में ही बैठा हुआ है। और शनि से अष्टम भाव जो मृत्यु का घर होता है, जो इंसान के जीवन में या तो मुसीबत में डालने का या मुसीबत से बचाने का होता है, वहां केतु बैठा हुआ है। और ज्योतिष शास्त्र में राहु, केतु और शनि और मंगल अष्टम भाव के कारक भी होते हैं। और अष्टम भाव और षष्ठम भाव और द्वादश भाव में अगर कोई पापी ग्रह बैठ जाता है तो वह लाभकारी हो जाता है। प्रिय कुंभ राशि वाले, आज मैं आपको कुछ आश्चर्यजनक चीज बताता हूं। सबसे पहले एक दो बातों पे फोकस करो। देखो क्या हुआ था। वर्तमान समय में राहु मीन राशि में है, सही बात है कि मीन राशि में है। मीन राशि से पहले राहु कहां गोचर कर रहा था? मीन राशि से पहले राहु जो है वह कहां गोचर कर रहा था? मेष राशि में। क्योंकि राहु जो है हमेशा पीछे की ओर चलता है, आगे की ओर नहीं चलता, क्योंकि यह वक्री होता है। उससे पहले यह कहां गोचर कर रहा था? चतुर्थ भाव में। यानी तीन साल हो गया राहु एक राहु जो है डेढ़ वर्ष रहता है एक राशि में। और जस्ट उससे पहले शनि कहां गोचर कर रहे थे? मकर राशि में, जो आपके जीवन में शनि के साढ़े साती के पहले चरण को बना करके रखा था। मतलब आपके जीवन में अभी 2024 है और 2021, और अगर उससे पहले चलेंगे तो राहु वृषभ राशि में गोचर कर रहा था। प्रिय कुंभ राशि वाले, एक कड़वी सच्चाई बताता हूं, जीवन में तो आप सबको लेकर के चलते हो, लेकिन एक्चुअल में आपकी परिस्थिति तो 2018-19 से ही खराब हुई पड़ी थी, ये आप सुन लो। जब राहु चतुर्थ भाव में और तृतीय भाव में गोचर कर रहा था और शनि उसी समय जो है आपके जीवन में मकर राशि में प्रथम शनि के साढ़े साती से गोचर कर रहे थे, जो लग्न के मालिक है और राशि के स्वामी है, तो आपके जीवन में 2019 से ही सब कुछ बर्बाद हुआ। खुद का घर छूटा, माता की मृत्यु हुआ, पिता का स्वास्थ्य खराब हुआ, या पिता की स्थिति ऐसी हुई कि वो बस जीवित अवस्था में रहे, या आपके कारण या पिता के कारण आपके जीवन में बहुत ही परेशानियां बढ़ गई। इसके अलावा जब राहु तृतीय भाव में गया तो कहीं ना तो कहीं आपको लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन जरूर कराया, स्थान परिवर्तन कराया, बहुत ज्यादा धन का नुकसान कराया, क्योंकि नीच दृष्टि थी ना, पैसे पैसे के लिए जो है ना आप अपने जीवन में 2021 से 23 के मध्य में जो है पैसे पैसे के लिए तरस गए थे। जो कहते थे ना कि मैं अपना हूं, भाई हूं, बहन हूं, दोस्त हूं, रिश्तेदार हूं, सब बर्बाद कर दिया। जीवन साथी से विच्छेद कराया, गलत विवाह भी राहु कराया। और इसके अलावा जो है समझ लीजिए कि जब राहु आपकी कुंडली में केंद्र तृतीय भाव में थे ना दो हजार इक्कीस से लेकर तेईस के मध्य में, तो केतु जो है वो भाग्य स्थान में था, यानी आपकी मति बुद्धि को तो भ्रमित किया ही किया, ना जाने कितने बार कोर्ट कचहरी, ना जाने कितने बार मानसिक तनाव, साइकेट्रिस्ट तक तक आपके पास जाने की स्थिति बन गई। और साथ में संतान पक्ष से तो दूरियां बनाया ही बनाया, बदनामी तो भर भर के कराया, क्योंकि जब राहु तीसरे भाव में था, केतु जब भाग्य भाव में था, तो लग्न भाव में देखने के कारण बदनामी भी कराया। बाकी नौकरी में खुद का घर छूटना, परिवार की लेकर डिमोशन, और इसके अलावा जो है अस्थिरता, ये तो खैर छोटी बात हो गई। जब इतने बड़े-बड़े जीवन में परेशानियां आ चुका है, कांड हो चुका है, तो ये छोटा चीज तो मैं इसकी चर्चा ही क्या करूं। लेकिन अब क्या हुआ ना कि अचानक आपके पीछे सभी लोग पड़ गए। अब देखिए क्या हुआ, राहु जो है ये मेष को छोड़ के मीन में गया, पीछे चलता है ये, और 20 फरवरी से यही राहु जो है ना ये 24 डिग्री के नीचे आ रहा है, यानी ये मीन राशि में है। जब भी कोई ग्रह मीन राशि में होगा और पीछे जाएगा तो वो होगा, वो जाएगा कुमार अवस्था में। फिर इसके बाद 18 डिग्री के नीचे आएगा तो फिर ये जाएगा युवावस्था में। मतलब मार्च 2025 तक राहु बहुत ही प्रबल है। और शनि भी 13 डिग्री में चला गया। विषम राशि में जब भी कोई ग्रह 12 से 18 डिग्री में जाता है तब वो कुमार अवस्था में और फिर युवावस्था में प्रवेश करता है। अब जब भी कोई ग्रह जिस राशि में होगा उसका अगला भाव का स्वामी राहु, अगला भाव धन भाव का होता है, तो आपका धन कारक राहु क्या कराया। अब राहु जैसे ही मीन में आए, यानी आपके जीवन में जैसे ही ये मीन में प्रवेश किए, अगले 5 महीने में हुआ क्या, आपको लोग दबाया, झुकाया, गरीब बनाया, अबेंडेंट बनाया, और इसके अलावा लोग सोचा कि अब तो ये बर्बाद हो जाएगा, ये हो जाएगी। लेकिन राहु जो है ना, निश्चित तौर पे 2021 से 23 में लव लाइफ हो, अस्थिरता हो, सभी चीजों में व्यर्थ का फंसाया था, लेकिन अब राहु मजबूत हो गया। जैसे ही राहु मजबूत हुआ है, क्योंकि यह वर्तमान समय में रेवती नक्षत्र में जिसके स्वामी बुध हैं, और ये 8 जुलाई को चले जाएंगे उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में जिसके स्वामी शनि है, यानी शनि का अगला घर धन का, और उसका स्वामी फिर गोचर करेगा उसी के नक्षत्र में। मतलब कुंभ राशि वाले 20 फरवरी से मार्च 2025 के मध्य में निश्चित तौर पर राहु इन दिनों आपको धीरे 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 धन के अभाव से दूर किया, आपके बातों में कॉन्फिडेंस आया और अब लोगों के समक्ष आप अपनी बातें रखनी चालू कर दिए। जो लोगों ने भी आपका अपमान किया था उसको रिवर्ट करना चालू कर दिया। लोगों को लगता था अरे यार ये क्या बोलेगा, इसके तो जुबान ही नहीं है, इसको तो कुछ समझ में नहीं आता, ये क्या टेक्नोलॉजी सीखेगा, ये क्या सामाजिकता सीखेगा, इसको क्या पता पैसे कैसे आते हैं, इसको क्या पता कि परिस्थिति को कैसे जिया जाता है, क्योंकि आप शुरू से दूसरे पर डिपेंड रह करके अपने काम को चलाते हो ना। लेकिन लोगों को यह पता नहीं था कि जब लाइफ का ट्रांसफॉर्मेशन होता है ना, तो इस जीवन में जो है ना मनुष्य कुछ भी कर सकता है, क्योंकि एक मनुष्य ही है जिसके अंदर शारीरिक क्षमता के अलावा, दैविक क्षमता के अलावा जो है साइंस के हिसाब से भी एक अलग से कहीं ना तो कहीं पावर जनरेट करने की ताकत होती है, जिसको हम लोग कहीं ना तो कहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं। जब किसी आदमी के बॉडी को टच करोगे तो करंट आता है ना, तो हर आदमी का ऑरा होता है। ये सिर्फ मनुष्य के अंदर है और किसी के अंदर नहीं है। अब जैसे ही राहु धन भाव में आया है और शनि से धन भाव का मालिक हुआ, आप अपना डिसीजन लेना चालू कर दिए तो लोगों को लग रहा है कि अरे अब तो ये आगे बढ़ने लगा, ये बढ़ने लगी। इसके अलावा जो है धन भाव का राहु गया, खुद से इंडिपेंडेंट होकर के पैसा कमाना चालू कर दिया आपने और पैसा आना चालू हो गया आपके पास, तो अब लोगों को लग रहा है कि अब इससे पुनः दोस्ती कर लिया, पुनः रिश्ता अच्छा बना ले। पर लोगों को यह कहां पता था कि आपका राहु द्वितीय भाव पे आ गया है, अब आपकी जुबान भी खुल गई है, जिसको आना है आ जाओ, सीधा रिप्लाई करते हो। और ये जो बुरा वक्त में आपने सीखा ना, आपको ये हो गया, अब आप किसी पे विश्वास नहीं कर पा रहे हो। द्वितीय भाव का धन भाव हो जाने के कारण, राहु और शनि से धन भाव हो जाने के कारण जो है आपके पास मनी सेविंग होने लगा। एक रिश्ते में रह रह करके डिप्रेशन, तनाव में ऐसी परिस्थितियों को लोगों ने आपकी औकात आपको दिखा दी, अब आप दूसरों की औकात दिखा रहे हो। और ऐसी स्थिति हुई है कि जहां करना है जो करना है कर लो भाई, मैं चलूंगा अपनी लाइफ के अनुसार अपने हिसाब से, या मैं चलूंगी। इसके अलावा धन भाव का राहु जो है अब आपके पास खुद का भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का योग बनना चालू हुआ। एक रिश्ते गए तो गए, दुख हुआ, डिप्रेशन हुआ, परेशानी हुआ, मृत्यु तक होने का डर था, सुसाइड तक करने की स्थिति बनी। लेकिन अब जो है रिश्ता सुधरे तो सुधरे, ना सुधरे भाई साइड हो जाओ, मैं अपना जीवन में अगर कोई अच्छा रिश्ता मिलेगा मैं कनेक्ट हो जाऊंगा, भले तुमको छोड़ना है तो छोड़ो, नहीं छोड़ना है तो मत छोड़ो। इसके अलावा धन भाव का राहु जो है पिता से आपके तालमेल को ठीक कर रहा है, पिता के द्वारा कुछ धन की प्राप्ति हो रही है। और इसके अलावा जो है कर्म क्षेत्र पर दृष्टि पड़ने के कारण नए नौकरी व्यवसाय के योगों के अलावा वो पॉलिटिकल पावर हो, सामाजिक पावर हो, पारिवारिक पावर हो, या फिर कह सकता हूं कि ए, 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 सरकारी विभाग से रिलेटेड प्रशासनिक पावर हो, अब आप मजबूत होते जा रहे हैं। आज आपके जीवन में दुख क्यों होता है? क्योंकि आप अपने जीवन में बोलते नहीं थे, अब तो आपका मुंह खुल गया। भाई जब मुंह बंद था तो तुम लोग मेरे इमोशन का, दुख का फायदा उठाए, मेरे शरीर का फायदा उठाए, मेरे पैसों का फायदा उठाए, मेरे साथ धोखा हुआ, अब तो भाई कुछ नहीं हो सकता, तुम लोगों ने ही मुझे इस मुकाम पे पहुंचाया है, तो मैं अब इससे लड़ूंगी या लड़ूंगा, भाई जो करना है कर ले, मैं नहीं डरने वाली या डरने वाला, क्योंकि अब आपका जुबान खुल चुका है। इज्जत तो गया, मैं जानता हूं इज्जत गया, लेकिन अब इज्जत का फर्क नहीं है। आपको यह पता चल गया है कि समाज में और दुनिया में बड़ा बनना है तो जुबान को खोलना पड़ेगा, पैसे कमाने पड़ेंगे। ये है जो परिवार के लोग आपके दुश्मन पड़े पड़े थे, अब आपके पीछे पड़ गए हैं कि अरे तुम तो तरक्की कर रहे हो या तरक्की कर रही हो, चलो चलो मेरे को भी लेकर के चलो। यही कारण है कि लोग आपके पीछे पड़ रहे हैं, क्योंकि आपका टाइम आ गया है ना, इसलिए लोगों के थोड़ा सा सोच समझ के रहना है। तृतीय भाव में शनि है, कॉन्फिडेंस, माफ करेंगे, तृतीय भाव में बृहस्पति है मई तक, कॉन्फिडेंस और पराक्रम आ रहा है। आपके छोटे भाई बहनों से और खुद के रिश्तेदारों से जो तालमेल ठीक हो रहा है, तो आपके जीवन में जो कोई थर्ड पर्सन रहा हो या जो बीता हुआ कल रहा हो, उसको भी अब प्रॉब्लम हो रहा है कि किसी तरह इसको गिरा दे। भाई जब राहु धन भाव में आ गया है, जुबान खुल गई है, तेरा इज्जत तो अपना इज्जत, मेरा इज्जत इज्जत नहीं, लेकिन तू मेरा इज्जत लेगा तो मैं तेरा भी ले लूंगा या ले लूंगी, तो भाई अब वो भी आपसे लगने वाला नहीं है। इसके अलावा अष्टम भाव में केतु बैठने के कारण बार बार सुसाइडल अटेम्प्ट होता था, डिप्रेशन होता था, अकेले रहते थे, किसी से कोई बात नहीं करते थे, खुद की संपत्ति गया, खुद का घर गया। अब क्या हुआ, लड़ करके अपने हक को लेना चालू कर दिए, जो करना है कर लो, मैं अपना हक लूंगा। इसी कारण से अब राहु कर्म क्षेत्र को देख रहा, तब नई नौकरी भी लग रही है, व्यवसाय भी लगना चालू हो जाएगा। इसके अलावा पिता से भी आपके तालमेल ठीक हो जाएंगे, विदेश यात्रा का योग भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और जिसके पीछे आप तीन सालों से कुत्ता का जैसा खुद घूम रहे थे ना, वो लोग आपकी तरफ आ रहे हैं। लेकिन एक बात याद रखना, अगर एक बार सांप आपको काट दिया और दूसरी बार बोलेगा कि नहीं नहीं इस बार मैं नहीं काटूंगा, तो हो सकता है वो ना काटे, लेकिन सांप तो सांप ही होता है, याद रखना। या तो वो आपके पास आपके फायदे के लिए आएगा और नहीं तो आपको डसने के लिए आएगा। खैर, अब आपको किसी पे विश्वास रहा नहीं है, अब अपने हिसाब से जीना चालू कर दिए हो। इसके अलावा जो है जुलाई के बाद तो राहु और खूंखार हो जाएगा, क्योंकि शनि के नक्षत्र में जाएगा, यानी जुलाई के बाद खुद की भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति बनेगी, खुद का वजूद आपका ठीक होगा। जिनका विवाह खराब हो चुका था द्वितीय विवाह का योग बनेगा, डाइवोर्स का भी योग बनेगा। जब जीवन में सब कुछ घट रही है तो फिर मैं क्यों ना सब चीजों की बात करूं, तो डाइवोर्स के भी योग बनेंगे। जो सीनियर आपकी कमियों को निकाल करके आपको रिवर्ट करता था ना, वो भी बोलना बंद कर देगा, क्योंकि अब आप बोलना चालू कर दिए हो। क्या है ना भाई, जब मजबूरी होती है ना तो उसका फायदा सब उठाता है। कितना भी कुछ कर लो जीवन में, कुछ भी तुम कर लो, कुछ भी मतलब कुछ भी कर लो, अध्यात्म की ओर चले जाओ, ज्योतिषियों के पास चले जाओ, साइकेट्रिस्ट के पास चले जाओ, डॉक्टर के पास चला जाओ, पर जो बीतता है ना उसको खुद से आपको ही झेलना है। एक बात याद रखना। और ज्योतिषियों का तो मैं क्या बोलूं, जो बहुत ज्यादा अपनी जिंदगी में फेलियर हो गया ना आजकल, वही ज्योतिष बन रहा है। मैं हूं या दुनिया में कोई भी हो, मैं बहुत कुछ, मैं कुछ छुपाता नहीं हूं भाई, एकदम सीधी बात करता हूं कि ज्योतिष दूसरे का भविष्य बनाता है, लेकिन खुद की आज तक ना कोई बहुत बड़ी कंपनी सेटअप कर पाता ना करोड़ों रुपया कमा पाता है। भाई ऐसा है कि सबको कर्म करना है, सबके ऊपर ग्रह का प्रभाव है, तो अपने आंख खोल के चलो। इसलिए अब आपकी आंख खुल गई है। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए जो है, क्योंकि निश्चित तौर पे फरवरी से लेकर के 2025 तक आपका जीवन तो बदल ही रहा है, इसलिए अपने जीवन में, जीवन को बेहतर बनाने के लिए मैं क्या करना है, शिव चालीसा का पाठ करो, थोड़ा सा जीवन पे नियंत्रण रखो और कुछ अच्छे लोगों की मित्रता के साथ, कुछ घटिया लोग भी एंट्री लेने वाले हैं, याद रखना, इनसे भी बच करके रहो। इसलिए लोग आपके पीछे पड़ गए, क्योंकि आपकी तरक्की जो है ना लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रही है। तो प्रिय कुंभ राशि वाले, बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण वीडियो है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से जो है संतुष्टि मिली होगी। फिर भी आप चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहो, धन्यवाद।